IISc Bangalore, Indian Institute of Science Bangalore, India के अंडर इस टाइम पे अगर कोई एक ऐसी यूनिवर्सिटी है जो science and research field में टॉप एंड research करवाती है तो ये यही यूनिवर्सिटी है। इसका कोई अल्टरनेटिव आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे जो है आपको एक्सेलेंस research एंड यहाँ पे आपको एक एक्सेलेंस एनवायरनमेंट आपको मिलेगी science and research field में। तो अगर आप इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाह रहे हो क्लास 12 के बाद, तो यहाँ पे एक लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी है, आप यहाँ पे ले सकते हो। यहाँ पे यहाँ पे ये यूनिवर्सिटी IISc Bangalore जो है वो यूजी कोर्सेज ऑफर करते हैं। आपको सबसे पहले तो आपको बीटेक करने का यहाँ पे मौका मिलेगा मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग में, ये 4 ईयर कोर्सेज रहेगा। इसके अलावा जो है आप यहाँ पे Bachelors of Science भी कर सकते हो, बीएस प्रोग्राम में भी आप इनरोल हो सकते हो। यहाँ पे 6 डिफरेंट सब्जेक्ट में आपको बीएस करने का मौका मिलेगा। सबसे पहले तो केमिस्ट्री में आप कर सकते हो यहाँ से BS, earth and environmental science में कर सकते हो, मटेरियल साइंस में आप कर सकते हो, इसी तरह से आप मैथमेटिक्स में कर सकते हो, इसी तरह से आप फिजिक्स एंड बायोलॉजी में भी आप कर सकते हो। तो यहाँ पे ये यूनिवर्सिटी जो है IISc Bangalore जो है ये आपको बीएस प्रोग्राम ये ऑफर करता है यूजी कोर्सेज के तौर पे, और ये आपको B.Tech Program भी आपको ऑफर करता है। तो यहाँ पे अगर आप एडमिशन लेना चाह रहे हो तो ये आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। इस अपॉर्चुनिटी को आपको मिस नहीं करना है। सबसे पहले हम एलिजिबिलिटी एंड सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लेते हैं। अगर हम बीएस प्रोग्राम की बात करें तो यहाँ पे पहली कंडीशन है कि आपने 12 क्लास पास किया होना चाहिए 2025 में या 2023 या 2024 में। तो यहाँ पे first dropper and second dropper दोनों एलिजिबल है। सेकंड चीज़ यहाँ पे आपका 12 क्लास में फिजिक्स, केमिस्ट्री और mathematics as a main subject होनी चाहिए। और थर्ड जो है आपका 12 क्लास में 60% मार्क्स होनी चाहिए। अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हो तो आपका जस्ट पास होना ही काफ़ी है। अगर हम मोड ऑफ एंट्री की बात करें तो यहाँ पे आपका दो तरीके से आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हो। सबसे पहले आप जेईई एडवांस के थ्रू आप ले सकते हो और सेकंड यहाँ पे आप आइजर एप्टीट्यूड टेस्ट के थ्रू ले सकते हो। जब मैंने आइजर के ऊपर वीडियो बनाई थी तब मैंने कहा था कि आप आइजर एप्टीट्यूड टेस्ट दे के आप IISc Bangalore में भी एडमिशन ले सकते हो। तो आप इन दोनों में से किसी एक चैनल के थ्रू जो है आप IISc Bangalore में एडमिशन ले सकते हो। अगर हम सीट की बात करें तो यहाँ पे टोटल इनटेक जो है वो 138 सीट्स है, जिसमें से 22 सीट जो है वो सुपर न्यूमरेरी सीट है जो कि फीमेल कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व है। इसी तरह से 5 सीट जो है वो फॉरेन नेशनल्स के लिए रिजर्व्ड है। तो यहाँ पे टोटल 138 सीट्स आपको यहाँ पे मिलेगी।
इसी तरह से अगर हम B.Tech Program की बात करें तो यहाँ पे भी आपका ट्वेल्थ क्लास पास होनी चाहिए 2025 में या 2024 में या 2023 में। तो यहाँ पे भी first dropper and second dropper दोनों एलिजिबल है। इसी तरह से आपका ट्वेल्थ क्लास में 75% मार्क्स आपकी होनी चाहिए। अगर आप एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपका एटलीस्ट 65% मार्क्स आपकी ट्वेल्थ क्लास में होनी चाहिए। इसी तरह से यहाँ पे अगर हम सिलेक्शन मोड की बात करें तो यहाँ पे आप जो है सिर्फ और सिर्फ जेईई एडवांस के थ्रू जो है आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हो। जेईई एडवांस के थ्रू ही यहाँ पे एडमिशन होती है। इंटेक कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पे टोटल 52 सीट्स रहेगी, जिसमें से 8 सीट जो है वो फीमेल के लिए रिजर्व्ड है और 4 सीट जो है वो फॉरेन नेशनल के लिए रिजर्व्ड है। अगर हम इम्पोर्टेंट डेट्स की बात करें तो बीएस एंड B.Tech दोनों प्रोग्राम्स के लिए 1 मई से रजिस्ट्रेशन ओपन हो गई है और ये जो है 6 जून तक रजिस्ट्रेशन ओपन रहेगी। यहाँ पे आपने इससे पहले पहले ही ये रजिस्ट्रेशन कर देनी है। इसके बाद आपकी जब रिज़ल्ट आएगी, चाहे जेईई एडवांस का हो चाहे आइजर एप्टीट्यूड टेस्ट का हो, तो जब उनकी रिज़ल्ट आएगी तो आपने 3 दिन के अंदर अंदर ही इन के वेबसाइट पे आके, IISc Bangalore के वेबसाइट पे आके आपने वहाँ पे अपने स्कोर को अपडेट कर देनी है, अपने मार्क्स को वहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म में अपडेट कर देनी है। अगर हम एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो general OBC and EWS category students को 500 रुपीज़ फ़ी पे करनी होगी। इसी तरह से SC, ST and PWD category candidates से कैंडिडेट्स को 250 रुपीज़ पे करनी होगी। अगर हम ट्यूशन फ़ी की बात करें तो B.Tech Program में general OBC and EWS category candidates को two lakh twenty thousand two hundred rupees pay करनी होगी फर्स्ट ईयर में। इसी तरह से SC, ST and PWD category candidates को twenty thousand two hundred rupees pay करनी होगी फर्स्ट ईयर में। अगर हम बीएस प्रोग्राम की बात करें तो यहाँ पे general OBC and EWS category candidates को thirty thousand two hundred rupees pay करनी होगी फर्स्ट ईयर में। इसी तरह से SC, ST and PWD category candidates को twenty thousand two hundred rupees pay करनी होगी फर्स्ट ईयर में। हम कट ऑफ की बात करें तो बीएस प्रोग्राम के लिए आइजर एप्टीट्यूड टेस्ट के थ्रू लास्ट ईयर 2024 में जनरल कैटेगरी के लिए 38 रैंक पे कट ऑफ हुई थी। जनरल कैटेगरी फीमेल में 94 रैंक पे कट ऑफ हुई थी। ईडब्ल्यूएस में 13 पे, ईडब्ल्यूएस फीमेल में 32 पे ओबीसी में 35 रैंक पे कट ऑफ हुई थी, ओबीसी फीमेल में 56 पे, एससी में 30 पे, एससी फीमेल में 61 पे रैंक पे कट ऑफ हुई थी। इसी तरह से एसटी में 46 एंड एसटी फीमेल में 69 एंड पीडब्ल्यूडी में 20 रैंक पे कट ऑफ हुई थी। इसी तरह से अगर हम जेईई एडवांस के थ्रू बीएस प्रोग्राम के लिए कट ऑफ्स देखें तो जनरल के लिए 1095 रही थी, जनरल फीमेल में 1763 पे कट ऑफ रही थी, ईडब्ल्यूएस में 829 पे और ईडब्ल्यूएस फीमेल में 1483 पे कट ऑफ रही थी। ओबीसी के लिए 2348 पे कट ऑफ रही थी पिछले साल और ओबीसी फीमेल में 3013 पे कट ऑफ रही थी। एससी के लिए 484 रही थी, एससी फीमेल में 579 रही थी, एसटी के लिए 190 और एसटी फीमेल के लिए 205 एंड पीडब्ल्यूडी के लिए 19 रही थी। इसी तरह से अगर हम B.Tech Program के लिए देखें तो जेईई एडवांस के थ्रू लास्ट ईयर जो कट ऑफ रही थी वो जनरल के लिए 4110 रही थी, जनरल फीमेल में 1065 रही थी, ईडब्ल्यूएस में 2322 रही थी, ईवीएस फीमेल में 7064 रही थी, ओबीसी एनसीएल में नॉन क्रीमी लेयर में 3491 रही थी और ओबीसी एनसीएल फीमेल में 6459 रही थी, एससी के लिए 10594 रही थी, एससी फीमेल के लिए 26222 रही थी, एसटी के लिए 28806 रही थी, एसटी फीमेल के लिए 28978 रही थी और पीडब्ल्यूडी के लिए 2928978 रही थी। तो इससे आपको थोड़ा सा अंदाज़ा आपको मिल जाएगा, थोड़ा सा आइडिया आपको मिल जाएगा कि यहाँ पे इस बार कैसी कट ऑफ रह सकती है।